देश के अठारवी लोकसभा के लिए चरण बद तरीके से चुनाव चल रहा है। चार चरण का मतदान हो चुका है और अब पांचवे चरण पर सभी की निगाहें टिकी हुई है। इस चरण में आठ राजे के उननचाज सीटों पर वोटिंग होनी है। ये वोटिंग 20 मई को होगी, अब तक आधी से ज्यादा सीटों पर मतदान हो चुका है और अठारा राजे भी चुनाव के दौर से गुजर चुके हैं। लेकिन इस पांचवे चरण की बात करें तो ये काफी एहम है। हलंकि इस चरण में 50 से भी कम सीटों पर वोटिंग हो रही है, इसकी वज़ा है भीशन गर्मी। चुनाव आयुक शाद इसी वज़ाह से इस चरण में सीटों की संख्या कम कर रखी है। लेकिन सियासी नजरिये से देखें तो ये चरण बीजेपी के लिए के लिए की तरह है तो वही कॉंग्रिस के लिए सबसे बड़ी शुनावती। आईए जानते हैं आखिर क्या है पांचवे चरण की 49 सीटों का गड़िन। सबसे पहले आँख्यों की बात कर लेते हैं। आठ में से साथ राज्यों में कॉंग्रिस को हार का मूद देखना पड़ा था। ऐसे में इस बार अगर इंडिया गडबंधन केंद्र की सत्ता पर काबिस होना चाहता है तो कॉंग्रिस को इस चरण में बहतर प्रदर्शन करना होगा। अमेठी और राइबरेली भी इसी चरण में मतदान होना हैं। दोनों ही सीट कॉंग्रिस के लिए नाक का सवाल है। क्यूंकि राइबरेली से राहूल गांधी चुनाविताल ठोक रही है। बीते चुनाव में उन्हें बीजेपी नेता इस मृती रानी ने अमेठी में हरा दिया था। वहीं अमेठी में इस बार इस मृती का मुकाबला गांधी परिवार के ही करीबी किशोरी लाल शर्मा से है। इनका अमेठी से गहरा नाता रहा है लेहाजा कॉंग्रेस को कांटे की टक्कर की उमीद है। पांचवे चरल में बीजेपी के लिए उत्तरप्रदेश इज़त का सवाल है क्योंकि यहाँ पर 14 सीटों पर मतदान हो रहा है। इन 14 सीटों की बात करें तो इन में बांदा, कौशामबी, पतेपुर, गौंडा, कैसर गंच, बारबंकी, लकनओ, मोहनलाल गंच, अमेठी, राइबरेली, जालोन, जहांसी, हमीरपुर और फैजावाद सीटे हैं। इन 14 में से 13 सीट पर बीजेपी जीत का परचम लहरा चुकी है। ऐसे में इस बार बीजेपी के लिए ज़रूरी है कि अन सभी सीटों पर जीत बरकरार रखें। बलकि बची हुई एक अन्य सीट रा की तरह है क्योंकि इसमें पार्टी ने कुल सीट का 65 फीसेदी हिस्सा कबजे में कर लिया था। बीजेपी ने यहां 32 सीटों पर जीत दर्श की थी। चार राजनीती दलों ने इस चरण में सिर्फ एक सीट पर ही जीत हासिल की। इसमें कॉंग्रेस, जेडियू, लजेपी और नेशनल कॉंफरेंस शामिल है। एंडिये के लिए यह चरण शानदार साबित हुआ, यहां पर 49 में से 41 सीट एंडिये के नाम रही। पांचवे चरण में महाराश्चुकी 13 सीट पर वोटिंग होनी है। इन सभी सीटों के गणित के बात करें। तो यहां पर बीते चु जिस शिवसेना को लोगों ने वोट किया था वहे उद्धफ UBT है। ऐसे में इस बार यहां पर चुनावी टक कर कांटी की हो सकती है। वैसे बीजेपी ने विरोधियों के लिए विपक्ष के पास कुछ छोड़ा नहीं है। शिवसेना और NCP दोनों ही तूट चुकी हैं औ और इनके सक्रियनेता बीजेपी के साथ आ भी चुके हैं।